हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने study channel study with at the rate P में। आज हम का, कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में सीखेंगे, work एंड टाइम से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। कार्य और समय, work एंड टाइम। सबसे पहले work एंड टाइम से रिलेटेड हम देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। Work एंड टाइम में स्पेशली स्पेशली कॉमन क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं या फिर डायरेक्ट क्षमता बेस्ड क्वेश्चन होंगे, क्षमता पर आधारित क्वेश्चन, क्षमता पर आधारित होंगे, या फिर क्वेश्चन दिनों की संख्या पर आधारित होंगे, या फिर क्वेश्चन सूत्र पर, डायरेक्ट सूत्र पर आधारित होंगे, सूत्र पर आधारित होंगे। अब सबसे पहले हम दिनों की संख्या पर आधारित क्वेश्चनों के बारे में देखेंगे। दिनों की संख्या के आधारित क्वेश्चन कितने प्रकार, क्या क्या पूछते हैं दिनों की संख्या के आधार पर। दिनों की संख्या के आधार पर भी क्वेश्चन कई प्रकार के पूछ सकता है। दिनों की संख्या के आधार पर सबसे पहले तो सामान्य क्वेश्चन होंगे। सामान्य में कौन-कौन से आएंगे वही बताएंगे। नंबर दो, इस टाइप के क्वेश्चन होंगे कि कोई दो व्यक्ति या तीन व्यक्ति काम करेंगे तो कुछ, कुछ व्यक्ति जो होंगे कार्य करने के दो तीन दिन के बाद कार्य छोड़कर चले जाएंगे। कहने का मतलब कार्य प्रारंभ के, कार्य प्रारंभ होने के कुछ दिन के बाद चले जाएंगे, कार्य छोड़कर चले जाएंगे। कहने का मतलब है कार्य प्रारंभ होने के कुछ दिन बाद, कुछ दिन बाद कार्य छोड़कर चले जाते हैं। या फिर तीसरा टाइप, कार्य समाप्त होने से पहले पहले कार्य छोड़कर चले जाते हैं।
या फिर ये पहला प्रकार है, ये दूसरा प्रकार है, या तीसरा प्रकार है, या फिर दोनों दूसरा और तीसरा टाइप, कहने का मतलब दूसरा और तीसरा प्रकार दोनों को एक में दे रखा होगा। चार प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो चलिए सबसे पहले हम सामान्य क्वेश्चनों के बारे में देखेंगे, सामान्य क्वेश्चन कैसे होते हैं। सामान्य प्रश्न में क्या है? सामान्य प्रश्न में डायरेक्ट पूछेंगे कि दे रखा है, राम किसी काम को बारह दिन में पूरा करता है तथा श्याम उसी काम को पंद्रह दिन में पूरा करता है। यदि वे दोनों एक साथ कार्य करें तो कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा? इस प्र, इस प्रकार के क्वेश्चनों को सामान्य कैटेगरी में हम डिवाइड करते हैं, रखते हैं। तो क्या करना है, पहले राम को लिख लेंगे, फिर हम श्याम को लिख लेंगे। राम किसी काम को कितने दिन में करता है? बारह दिन में करता है। यहाँ पर दिन लिख रहे हैं, बारह दिन में करता है। श्याम उसी काम को कितने दिन में करता है? पंद्रह दिन में करता है। अब दोनों का एलसीएम निकाल लेंगे। दोनों का एलसीएम कितना होगा? दोनों का एलसीएम बारह और पंद्रह का एलसीएम कितना होगा? साठ। बारह और साठ का हम डिवाइड करेंगे, बारह पंचे साठ, पंद्रह तो पता है, पंद्रह चक्कू साठ, साठ आ जाएगा। अर्थात ये एक दिन का काम, ये जो आएगा ये एक दिन का काम आएगा। राम एक दिन में पाँच यूनिट, श्याम एक दिन में चार यूनिट काम करेगा, चार भाग काम करेगा। ये एक दिन का काम आएगा। ये जो आएगा वो एक दिन का काम आएगा। इसे हम क्षमता भी कहते हैं, इसकी क्षमता है पाँच यूनिट, इसकी चार यूनिट, ये एक दिन का कार्य आएगा। तो हमें कुल कार्य निकालना है, तो पाँच और चार कितने हो जाएंगे? ये जोड़ लेंगे, पाँच और चार नौ, एक दिन में नौ यूनिट टोटल कार्य, ये कुल कार्य है, कुल कार्य है साठ। तो दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे? साठ है ये, और ये नौ यूनिट एक दिन में करते हैं तो नौ से डिवाइड कर लेंगे। नौ से काटेंगे तो तीन से कट जाएगा, तीन तीन से काटेंगे, तीन तिया नौ, तीन दूना छः, जीरो, बीस आ जाएगा। बीस बट्टे तीन, बीस बट्टे तीन का मतलब कितना हो जाएगा? छः सही दो बट्टे तीन दिनों में। कहने का मतलब है, क्वेश्चन दे रखा था, राम किसी काम को बारह दिन में करता है तथा श्याम उसी काम को पंद्रह दिन में करता है। यदि वे दोनों एक साथ काम करें, कार्य करें तो कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा? राम करता है बारह दिन में, श्याम करता है पंद्रह दिन में, इन दोनों का लासा लेंगे साठ आएगा। बारह बारह साठ से डिवाइड करें, साठ साठ में बारह से डिवाइड करेंगे पाँच, पंद्रह से डिवाइड करेंगे चार, दोनों के पाँच, इसके पाँच यूनिट, राम के पाँच यूनिट, श्याम के चार यूनिट, पाँच चार नौ यूनिट एक दिन के हो गए। कुल कार्य है साठ, नौ से डिवाइड करेंगे, तीन से काटेंगे, तीन तीन नौ, तो बीस आ जाएगा, बीस तीन छः अठारह, दो बीस बट्टे तीन, अर्थात छः सही दो बट्टे तीन दिनों में कार्य समाप्त हो जाएगा। अब दूसरे टाइप के बारे में देखते हैं। दूसरा टाइप क्या है? टाइप टू है कार्य प्रारंभ होने के बाद। इसमें कार्य प्रारंभ होने के बाद कुछ व्यक्ति कार्य छोड़कर चले जाएंगे। जैसे क्वेश्चन दे रखा है, राम किसी काम, राम किसी कार्य, राम किसी कार्य को किसी कार्य को, राम किसी कार्य को दस दिनों में पूरा करता है तथा श्याम उसी कार्य को पंद्रह दिनों में पूरा करता है। दोनों एक साथ कार्य प्रारंभ करते हैं, लेकिन चार दिन बाद श्याम ने कार्य छोड़ दिया। तो पहला क्वेश्चन है, शेष कार्य कितने दिनों में पूरा होगा? दूसरा क्वेश्चन है, कुल कार्य कितने दिनों में, कुल कार्य कितने दिनों में पूरा होगा, शेष कार्य कितने दिनों में पूरा होगा? तो इसको कैसे क्वेश्चन हल करेंगे? इसको भी सेम वैसे हल करेंगे। पहले राम लिख लेंगे तो श्याम लिख लेंगे। राम कितने दिनों में करता है, ये दिन लिखेंगे यहाँ पर। राम दस दिन में करता है, श्याम पंद्रह दिन में करता है। अब दोनों का एलसीएम लेंगे, दस और पंद्रह का एलसीएम साठ आएगा, तो दस छक्का साठ, पंद्रह, पंद्रह चक्कू साठ, ये यूनिट आ जाएंगे। ये कुल कार्य है, कुल कार्य। फिर क्या कहा है, इसके टोटल यूनिट निकाल लेंगे, तो छः और चार दस, टोटल आ जाएंगे दस यूनिट। कहने का मतलब दोनों मिलकर एक दिन में दस यूनिट कार्य करेंगे और टोटल साठ यूनिट कार्य है हमारे पास। तो पहला क्वेश्चन कैसे हल करेंगे, लिखा है कि दे रखा है चार दिन बाद श्याम ने, कहने का मतलब है दोनों एक साथ कार्य प्रारंभ करते, लेकिन चार दिन बाद श्याम ने कार्य छोड़ दिया। कहने का मतलब चार दिन तक दोनों ने साथ कार्य किया। कहने का मतलब है इन दोनों ने मिलकर चार दिन तक काम साथ किया। तो कहने का मतलब है चार दिन तक पहले राम और श्याम को कार्य कराएंगे। राम प्लस श्याम ने चार दिन तक कार्य किया। राम और श्याम चार दिन तक कार्य करेंगे, उसके बाद जो कार्य बचेगा, जो भी कार्य बचेगा वो कौन करेगा, क्योंकि श्याम ने कार्य छोड़ा वो राम काम करेगा। तो पहले चार दिन तक हम टोटल कार्य निकाल लेते हैं। तो राम और राम करता है छः और ये करता है चार, मतलब दस यूनिट एक दिन में, दस गुणे चार अर्थात चालीस यूनिट काम दोनों ने मिलकर किया। अब कितना कार्य बचा, साठ से हम चालीस घटा देंगे, टोटल कितने यूनिट थे, साठ यूनिट से थे, साठ से हम चालीस घटाएं कितना बचेगा, बीस यूनिट। बीस यूनिट केवल राम करेगा। कौन करेगा, राम। राम एक दिन में कितने करता है, छः यूनिट, तो कितना हो जाएगा, बीस बटे छः, दो तिया छः, अर्थात दस बटे तीन। राम उसी कार्य को कितने दिनों में करेगा, तीन सही एक बटे तीन दिन में, तीन सही एक बटे तीन दिन में करेगा। फिर दूसरा क्वेश्चन क्या है कि कुल कार्य कितने दिनों में पूरा होगा, तो कुल कार्य कितने दिनों में पूरा होगा, ये तो जो पहले वाला था शेष कार्य कितने दिनों में, शेष कार्य कितने दिनों में होगा, शेष कार्य राम करेगा वो तीन सही एक बटे तीन दिन में होगा। लेकिन कुल कार्य कहाँ है, तो कुल कार्य कैसे निकालेंगे कि चार दिन तक तो दोनों ने साथ मिलकर काम किया, बाकी राम तीन सही एक बटे तीन तक दिन तक कार्य किया, तो चार दिन ये होगा, तीन दिन ये, तो सात सही एक बटे तीन दिन में काम पूरा हो जाएगा। कुल कार्य सात सही एक बटे तीन दिन में पूरा होगा। बाकी का क्वेश्चन, बाकी का पार्ट अगले वीडियो में देखेंगे।